हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटियथ दिसंबर से लेकर ट्वेंटी सिक्स दिसंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं ten of pentacles and emotional withdrawal. और देखिए, टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड टैरो में कहीं फैमिली की बात करता है, गेट टुगेदर सेलिब्रेशन की बात करता है, टैंजिबल मटेरियलिस्टिक फाइनेंसेस, पैसों से रिलेटेड एक गेन, एक फ़ायदे की बात करता है, या फिर इन्हीं सब चीज़ों पे फोकस करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। देखिए, जो भी लोग हमारे साथ काम करते हैं, हमारे लिए काम करते हैं, वो कहीं वर्क फ्रंट में हमारी फैमिली होते हैं। तो देखिए, आप अगेन अपने वर्क फ्रंट की फैमिली के साथ कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। कोई गेट टुगेदर हो सकता है या फिर कोई चीज़ आप या आपके कोई कुलीग सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं। तो देखिए, नटशेल में जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आप उनके साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। और कहीं देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया, पेंटिकल्स का कार्ड पैसे, फाइनेंसेस, टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड एक गेन, एक फ़ायदे की बात करता है। तो या तो आपको अगेन एक गेन, एक फ़ायदा हो रहा है, या फिर इन्हीं सब चीज़ों पे आप बहुत फोकस कर रहे हैं। और देखिए, ओवरऑल सरफेस लेवल के लिए एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कहीं बहुत प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक तरीके से आप चीज़ों को डील कर रहे हैं और एक ग्राउंडेड सी एनर्जीज दिख रही हैं। लेकिन देखिए, डीपर लेवल के लिए इमोशनल विड्रॉल का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल पे सब कुछ बहुत बढ़िया होने के बावजूद भी आप किसी चीज़ को अच्छे से नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। कहीं एक डिससेटिस्फेक्शन है, कहीं अगेन मैं कहूँगी आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, कहीं आप you know चीज़ों से, लोगों से विड्रॉ करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि आप हंड्रेड परसेंट किसी चीज़ को नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। देखिए लिब्राज, कितनी बारी होता है कि सबके साथ होते हुए भी कहीं हम उनके साथ नहीं होते हैं। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं chariot reverse and discontent and boredom. तो देखिए इस वीक दोनों ही फ्रंट्स के लिए डीपर लेवल या फिर मन ही मन की एनर्जीज़ के लिए इमोशनली लो फील करने के कार्ड्स हैं। और देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में भी हमने देखा कि आप चीज़ों को नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं, कहीं you know again आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं और सिमिलरली ही आप पर्सनल फ्रंट में भी अगेन मैं कहूँगी महसूस कर रहे हैं। सब कुछ बहुत बढ़िया है लेकिन आप किसी चीज़ को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, एक बोर्डम रह रहा है, कहीं एक डिससेटिस्फेक्शन भी आप महसूस कर रहे हैं। तो देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है लिब्रास कि आप एफर्ट करके अपने आप को इन एनर्जीज से बाहर निकालें, क्योंकि देखिए मैंने हमेशा कहा है कि एनर्जीज दलदल की तरह होती हैं। अगर हम एफर्ट करके अपने आप को उसमें से बाहर नहीं निकालते तो फिर हम बहुत डीप जाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। और देखिए इंग्लिश में एक कहावत भी है, a stitch in time saves nine. तो जब चीज़ें छोटी मोटी होती हैं तभी हम उनको चेक करके करेक्ट कर लें तो फिर बड़े मसले हमारी लाइफ में नहीं आते हैं। और इसीलिए भी मैं कहूँगी कि आप ज़रूर इन एनर्जीज़ में से अपने आप को बाहर निकालने की कोशिश करें। और देखिए स्पेसिफिकली हम पर्सनल फ्रंट के लिए देखें तो यहाँ पे चैरियट रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप you know चीज़ों का कंट्रोल लेकर बहुत ही कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ना चाह रहे हैं और आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए सबके लिए डिफरेंट पर्सनल लाइफ से रिलेटेड एरियाज़ हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए आपके ही थॉट में कोई इमोशन, कोई फीलिंग हो सकती है जिसको अगेन मैं कहूँगी आप let go करना चाह रहे हैं या फिर बाहर निकलना चाह रहे हैं। और देखिए चैरियट कहीं मूवमेंट का भी कार्ड है और कॉन्फिडेंस, सेल्फ एश्योरिटी का भी कार्ड है। और देखिए अगेन कॉन्फिडेंस लो रहता हुआ दिख रहा है, आप इतने एश्योर या फिर श्योर चीज़ों को लेकर नहीं हो रहे हैं और कहीं देखिए कंट्रोल भी आप चीज़ों का नहीं ले पा रहे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि थोड़ा सा आप अपने कॉन्फिडेंस के ऊपर काम करें, थोड़ा सा you know again मैं कहूँगी कि एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट लेकर आएँ, क्योंकि देखिए डीपर लेवल के लिए दोनों ही कार्ड्स लो एनर्जीज़ की बात करते हैं और जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो देखिए कॉन्फिडेंस भी हमारा लो होता है और हम चीज़ों का भी चार्ज नहीं ले पाते हैं। और देखिए यहाँ पे चैरियट रिवर्स का कार्ड है तो हो सकता है कि ट्रैवल से रिलेटेड या फिर आपके व्हीकल से रिलेटेड भी कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रहें।
और देखिए कुछ लोगों के लिए अपने अंदर की ही जो एक जर्नी होती है, थॉट प्रोसेस होता है, कहीं उससे ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले दिख रहे हैं। तो देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग मूवमेंट शिफ्ट से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं, कॉन्फिडेंस से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं और कहीं देखिए आप उतना असर्टिवली आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। तो इन सब चीज़ों पे अगर आप कॉन्शियस एफर्ट करके काम करेंगे तो ज़रूर आप बेटर कर पाएंगे। और देखिए सबसे बड़ी चीज़ है कि आपने एफर्ट करके एक फ़न, मज़ा, मस्ती अपनी लाइफ में इस वीक ज़रूर ऐड करनी है। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए ग्रेट टीचर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है लर्न फ्रॉम स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस। देखिए टीचर कहीं सीखने सिखाने की बात करता है, पढ़ने पढ़ाने की बात करता है। और देखिए लाइफ सबसे बड़ी हमारी टीचर होती है। जब कोई भी चीज़ में हम फेल होते हैं या फिर you know उस तरीके के हमें रिज़ल्ट नहीं मिलते हैं, वो सबसे ज़्यादा लर्निंग हमें देता है। और देखिए इसी तरीके की लर्निंग या फिर किसी भी तरीके की लर्निंग ये कार्ड लेने के लिए कहता है। और यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि अगर आपको किसी भी लाइफ के एरिया से कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो जिस इंसान पे आप बहुत ट्रस्ट करते हैं आप उनसे ज़रूर डिस्कस करें, उनसे एडवाइस सलाह आप ज़रूर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।